Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you what is the importance of marketing. So जो लोग आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, मैं उनको बता दूं कि मैंने इससे पहले marketing की बहुत सी वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं उन सब वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट्स में दे दूंगी। और हाँ, कुछ स्टूडेंट्स मुझसे इजी बुक्स पूछते हैं कि marketing की कौन सी है, तो वो बुक्स जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताई हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। So without any further delay let's get started. Okay, what is the importance of marketing. अब marketing क्या है ये सब मैंने पुरानी अपनी सारी वीडियोस में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आज हम करेंगे कि marketing की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों ज़रूरत है marketing की। तो ये इंपॉर्टेंस जो marketing की हम डिफरेंट हेड्स के अंदर पढ़ेंगे, और अगर आपको क्वेश्चन आता है तो इसको आप ऐसे ही लिखिएगा। फर्स्ट है importance of marketing for the firms और मैन्युफैक्चरर्स। marketing की इंपॉर्टेंस क्या है फर्म्स के लिए या फिर मैन्युफैक्चरर्स के लिए। फर्स्ट है helpful in business planning and decision making. अब देखो क्या है, आज की डेट में जो मार्केट है वो कस्टमर ओरिएंटेड है, कंज्यूमर ओरिएंटेड है। मींस वही प्रोडक्ट जो है प्रोड्यूसर बनाता है जिसकी ज़रूरत है कंज्यूमर को। तो marketing में क्या होता है, पहले रिसर्च की जाती है कि कंज्यूमर को किस तरह के प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है, फिर उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्रोड्यूसर जो है उसी तरीके के प्रोडक्ट्स बनाता है। तो जो प्रोड्यूसर है, ठीक है, जो बिजनेसमैन है, उसके जो डिसीजंस है, उसकी जो प्लानिंग है वो marketing के ऊपर बेस है, क्योंकि उसी के रिगार्डिंग वो डिसीजन ले पाता है कि मुझे क्या बनाना है, किन के लिए बनाना है और कितना बनाना है। तो ये सब जो है वो marketing के ऊपर ही बेस है। The next is helpful in distribution. Okay, अब देखो डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। बेसिकली जब हम कोई चीज़ टीवी पे ऐड देखते हैं तो हम क्या करते हैं, जाके उसे अगर हमें पसंद आती है तो हम खरीदने के लिए जाते हैं। तो अगर हमें एक शॉप पे अवेलेबल नहीं हुई, सपोज अगर पहली शॉप में मिल गई तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इनकेस अगर नहीं हुई तो हम किसी दूसरी जगह जाएंगे उसे लेने के लिए। तो अगर वो चीज़ अवेलेबल ही नहीं है तो it means उस कंपनी ने उसका डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा नहीं करा है। तो जो marketing है वो डिस्ट्रीब्यूशन में भी बहुत हेल्पफुल होती है। marketing का मेन मकसद यही रहता है कि कंज्यूमर को जो प्रोडक्ट्स हैं वो कम से कम कॉस्ट पे मिले, मीन्स उनको ज़्यादा पे ना करना पड़े प्रोडक्ट्स का। और ये सिर्फ तभी हो सकता है अगर जो प्रोड्यूसर है वो प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन चैनल चूज करे। अब वो कैसे चूज करेगा, वो marketing हेल्प करती है उसमें कि भाई कि ये प्रोडक्ट बन रहा है और ये प्रोडक्ट जो है इसके लिए बेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कौन सा रहेगा जिससे कि कंज्यूमर को इसका कम पेमेंट करनी पड़ेगी इसको खरीदने में। ओके, Then next is helpful in increasing the profits. Obviously जब एक प्रोड्यूसर जो, जो एक Firm है, अगर वो कंज्यूमर की डिमांड के अकॉर्डिंग ही प्रोडक्ट बनाएगी और, और उस प्रोडक्ट की डिमांड और ज़्यादा भी क्रिएट करेगी एडवर्टाइजिंग के थ्रू या फिर सेल्स प्रमोशन के थ्रू, ठीक है। हमें प्रोडक्ट का कहाँ से पता चलता है? ऐड के थ्रू पता चलता है ना कि ये नया प्रोडक्ट आया है। तो जो कंपनी है वो क्या करती है, वो डिमांड क्रिएट करती है कि ये प्रोडक्ट हमने बनाया है, इसका ये यूज़ है, तो हमें भी ज़रूरत फील होती है कि हाँ हमें ये खरीदना चाहिए। तो इससे क्या होता है, उससे जो है कंपनी की जो है सेल्स बढ़ती है और सेल्स बढ़ती है तो ऑटोमेटिकली उनका प्रॉफिट भी इंक्रीज होता है। Then next is helpful in communication between the firm and the society. अब देखो क्या है, प्रोड्यूसर जहां पे प्रोडक्ट बना रहा है ये ज़रूरी तो नहीं है कि वो प्रोडक्ट वहीं बिक जा रहा है। There is a distance of thousand of kilometres. हो सकता है प्रोड्यूसर कहीं बैठा है, उसके प्रोडक्ट्स इंडिया में भी बिक रहे हैं, इंडिया से बाहर भी बिक रहे हैं। तो जो प्रोड्यूसर है अब वो सारे Consumers के पास जाके उनकी डिमांड तो नहीं पूछ सकता ना कि आपको क्या चाहिए, ठीक है, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आपको किस तरीके की आपकी नीड्स और प्रेफरेंस है। तो ये काम कौन करता है, ये marketing की हेल्प से ही जो प्रोड्यूसर्स होते हैं उनको पता चलता है कि कंज्यूमर का क्या बिहेवियर चल रहा है, मीन्स आज की डेट में क्या ट्रेंड चल रहा है, लोगों को किस प्रोडक्ट की ज़रूरत है, उनको प्रोडक्ट में क्या-क्या चीज़ें चाहिए। तो जो प्रोड्यूसर है जो काफ़ी दूर बैठा है वो वहाँ बैठ के भी वो इस तरीके का प्रोडक्ट डिज़ाइन करता है ताकि वो अपने कंज्यूमर को सेटिस्फाई कर सके। Then next is importance of marketing for the consumer. अब marketing की क्या इंपॉर्टेंस है कंज्यूमर के लिए? देखो marketing का सबसे ज़्यादा फायदा अगर किसी को हुआ है तो वो कंज्यूमर ही है, क्योंकि देखो पहले क्या होता था, पहले एक या दो ही सेलर्स होते थे प्रोडक्ट के, तो कंज्यूमर को क्या होता था, उनको उन्हीं से खरीदना पड़ता था, उसके पास चॉइस नहीं होती थी। एंड मोर ओवर पहले जो मार्केट थी वो प्रोड्यूसर ओरिएंटेड थी, आज की जो मार्केट है वो कंज्यूमर ओरिएंटेड है। मीन्स कंज्यूमर को जो चाहिए पहले उस चीज़ को स्टडी किया जाता है और उसी के अकॉर्डिंग ही प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। Goods are produced according to the needs and taste of the consumer, which increases the customer satisfaction. Obviously, अगर चीज़ें हमारे ही टेस्ट के अकॉर्डिंग बनाई जाएंगी तो ऑब्वियसली हम ज़्यादा सेटिस्फाई होंगे ना। तो आज की जो डेट है, ये जो marketing है, जो मॉडर्न marketing कंसेप्ट है, ये कंज्यूमर ओरिएंटेड होने की वजह से कस्टमर की जो सेटिस्फैक्शन है वो इंक्रीज हो जाती है। The next is facilitates choice. अब आज की डेट में कंज्यूमर के पास कितनी सारी चॉइस है। अगर उसको सपोज एक क्रीम ही खरीदनी है या फिर एक लोशन खरीदना है तो उसके पास कितने सारे ऑप्शंस हैं। इवन अगर उसे कार खरीदनी है तो कितनी सारी कंपनीज है जो कार्स बना रही है, कितने कलर्स में है, साइज, ठीक है, आपको बिग कार चाहिए, आपको सेडान चाहिए, आपको एसयूवी चाहिए, तो इतनी सारी उसके पास चॉइस है। और ये सिर्फ तभी है ना कि अगर बहुत सारे प्रोड्यूसर्स हैं, उसके पास कंपटीशन है, ठीक है, तो कंज्यूमर क्या करता है, सारी चीज़ों में कंपैरिजन करके एक बेटर चॉइस कर सकता है, तो उसके पास चॉइस है। तो ये सब किसकी वजह से पॉसिबल हुआ है, ये marketing की हेल्प से ही पॉसिबल हुआ है, क्योंकि प्रोडक्ट जो है वो कंज्यूमर की डिमांड के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। Then next is increase in the knowledge. अब हमारी नॉलेज कैसे बढ़ती है, हमें कैसे पता चलता है कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में आया है, वो हमें पता चलता है एडवर्टाइजिंग के थ्रू या फिर पब्लिसिटी या सेल्समैनशिप के थ्रू। ओके, हम ऐड देखते हैं, हमें पता चलता है कि अच्छा ये नया प्रोडक्ट आया है और उसका ये यूज़ है। तो इससे क्या होती है, कंज्यूमर की जो है नॉलेज इंक्रीज होती है और अगर कभी उसे उस प्रोडक्ट की ज़रूरत फील होती है तो वो जाके खरीद लेता है। और ये सारी चीज़ें हम marketing में करते हैं। Then next is providing good quality products. अब देखो आज की डेट में कंज्यूमर के पास पैसे हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करने को तैयार है, लेकिन उसे प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी चाहिए। तो ये जो है आज की डेट में जो marketing कंपनीज हैं, जो कंपनीज हैं, वो क्या करती है, वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ में इन्वेस्ट करती है, जिससे उनको पता चलता है कि लोगों को क्या चीज़ चाहिए। लोगों को अगर अच्छी क्वालिटी चाहिए तो प्रोडक्ट में अच्छी क्वालिटी, हम अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाएं ताकि जो कंज्यूमर है उसको अच्छे प्रोडक्ट्स मिल सके। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत महंगे मिले, रीजनेबल प्राइजेस पे हम उन्हें अच्छे प्रोडक्ट्स दे सके जिससे कि वो सेटिस्फाई हो सके। और अल्टीमेटली क्या होगा, अगर कंज्यूमर को अच्छे प्रोडक्ट्स मिलेंगे अच्छी क्वालिटी के और वो खुश होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा उसे दोबारा से दोबारा परचेज करेगा, तो ऑटोमेटिकली कंपनी को ही फ़ायदा होगा, उनकी सेल इंक्रीज होगी और अल्टीमेटली उनका प्रॉफिट इंक्रीज होगा। Then next is price stabilization. अब देखो इकोनॉमिक्स में हमने कंसेप्ट पढ़ा था कि प्राइस कब बढ़ता है। प्राइस हमारा तब बढ़ता है जब किसी चीज़ की डिमांड होती है लेकिन सप्लाई नहीं हो पाती है, तो उस केस में क्या होता है, प्राइस इंक्रीज हो जाता है। तो जो marketing है उसमें हम क्या पढ़ते हैं, स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन पढ़ते हैं। अब जो ये स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन है ना, ये प्राइस को स्टेबलाइज करने में बहुत हेल्पफुल होते हैं। अब कैसे हेल्पफुल होते हैं मैं आपको बताती हूँ। देखो अब प्रोडक्ट की जब ज़रूरत है, ठीक है, जब ज़रूरत है वो प्रोडक्ट तभी अवेलेबल कराना। सपोज अगर एक जगह पे प्रोडक्ट की डिमांड हो गई है, ठीक है, तो प्रोडक्ट जो है वो स्टोरेज हाउसेस में पड़ा है, तो तुरंत ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू स्टोरेज हाउस से प्रोडक्ट को निकाला जाएगा और उसे वहां उस मार्केट में पहुंचाया जाएगा जहां पे उसकी डिमांड है। तो अगर डिमांड पूरी कर ली गई तो क्या होगा, demand is equal to supply हो जाएगा, तो प्राइस जो है वो स्टेबलाइज हो जाएगा। मीन्स जितनी डिमांड है उसको पूरा कर दिया जाएगा तो प्राइस हमारा इंक्रीज नहीं होगा। तो marketing जो है वो प्राइस स्टेबलाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है।
द नेक्स्ट इज, अब देखो किसी चीज़ का अगर प्राइस नहीं बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली कंज्यूमर को ही तो फायदा होगा ना। The next is increase in standard of living. अब कंज्यूमर को अगर अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स मिलेंगे, उसको अच्छी ब्रांडिंग, अच्छे पैकेज प्रोडक्ट्स मिलेंगे, तो ऑब्वियसली उसकी सेटिस्फैक्शन बढ़ेगी और अल्टीमेटली उसकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी इंप्रूव होगा। So that was importance of marketing for the consumer. Now we will study कि marketing की क्या इंपॉर्टेंस है Society के लिए। First is employment. Obviously marketing में बहुत सारी एक्टिविटीज हम पढ़ते हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं marketing के, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन हो गया, स्टोरेज हो गया, पैकेजिंग, एडवर्टाइजिंग। अब इन सब फंक्शंस में लोग इन्वॉल्व होते हैं, लोग होते हैं जो ये चीज़ें करते हैं। तो इससे क्या होता है, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती है, जॉब मिलती है, तो उससे अल्टीमेटली लोगों को फ़ायदा होता है कि उनको जॉब मिल गई है। तो इंडिया में फाइव करोड़ या उससे ज़्यादा लोग marketing एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, तो it is a big source of employment. The next is, इससे नेशनल इनकम भी इंक्रीज होती है। अब नेशनल इनकम कैसे इंक्रीज होती है, देखो अगर गुड्स को लोगों की चॉइस के अकॉर्डिंग बनाया जाएगा तो उससे क्या होगी, लोगों की डिमांड बढ़ेगी प्रोडक्ट्स की, लोगों को वो प्रोडक्ट्स चाहिए होंगे क्योंकि उनकी टेस्ट के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं प्रोडक्ट्स, तो डिमांड इंक्रीज होगी प्रोडक्ट की। अगर किसी चीज़ की, किसी प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज होती है तो उसकी प्रोडक्शन इंक्रीज होगी, तो अगर प्रोडक्शन एक्टिविटी इंक्रीज होगी तो ऑटोमेटिकली नेशनल इनकम भी बढ़ेगी देश की। ओके, तो ये कंट्री के लिए ऑलराउंडर बहुत बेटर है, इससे कंट्री की नेशनल इनकम इंक्रीज होगी। Then next is reduction in distribution cost. एक अच्छा marketing प्रोसेस वही होता है जो कॉस्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बहुत कम रखे ताकि लोगों को रीजनेबल प्राइसेस पे प्रोडक्ट्स मिल सके। अब देखो हर इंसान बहुत महंगे प्रोडक्ट्स नहीं खरीद सकता, तो कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा यही चाहती है कि हम ऐसे प्रोडक्ट्स बनाएं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीद सके। ओके, तो वो कोशिश करती है कि हम इस तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन चैनल चूज करें जिससे कि डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट कम आए, और कम आने से क्या होगा, ऑटोमेटिकली फिर प्रोडक्ट का प्राइस भी कम होगा और जो उसका फायदा है वो Consumers को बहुत अच्छे से हो जाएगा। The next is protection of depression. अब marketing की हेल्प से डिप्रेशन जो है उससे भी प्रोटेक्शन मिलती है। अब कैसे मिलती है in situation of depression? Depression की सिचुएशन में जब चीज़ें बिक नहीं रही हैं, ठीक है, तो उस सिचुएशन में marketing कैसे हेल्प करती है? Marketing helps discovering new market. अब marketing क्या करेगी, अब चीज़ें नहीं बिक रही हैं, लोगों के पास पैसा नहीं है, लोग खरीद नहीं पा रहे हैं, तो उस केस में marketing क्या करेगी, वो नई मार्केट को एक्सप्लोर करेगी कि अगर इस मार्केट में नहीं बिक रहा हम नेक्स्ट किसी और मार्केट की तरफ जाएं, या फिर हम प्रोडक्ट के ऑल्टरनेटिव यूजेस बनाएं, हम ऐसा प्रोडक्ट बनाएं जिसके लोगों को बताएं कि इसको आप इस चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हो और इसे दूसरी चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो दो तीन यूजेस बताएं, उससे लोग उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे कि हाँ भाई ये सिर्फ एक ही काम नहीं आता है, इसको हम दो तीन चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो इससे क्या होगा, जो कंट्री है वो डिप्रेशन की स्थिति में जाने से बचेगा।
The importance of marketing as a business function. अब क्या इंपॉर्टेंस है बिजनेस फंक्शन के लिए? सबसे पहले जो marketing है वो एक हार्ट है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का। जो चीफ एग्जीक्यूटिव है बिजनेस का, मैंने आपको पहले भी बताया है कि सबसे पहले marketing जो है उसी के ऊपर सारे फंक्शंस बेस्ड होते हैं, क्योंकि उसी में डिसाइड किया जाता है कि क्या बनाना है, और वो क्या बनाना है कैसे पता चलता है कि लोगों का क्या ट्रेंड चल रहा है, लोगों की क्या चॉइस चल रही है, ठीक है, लोगों को क्या चाहिए, उनकी क्या डिमांड है। तो ये marketing की हेल्प से ही डिसाइड किया जाता है। तो अगर ये चीज़ डिसाइड होगी तभी जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वो प्लान करेगा कि मुझे क्या बनाना है, प्रोडक्शन मैनेजर ये डिसाइड करेगा कि मुझे कितना प्रोड्यूस करना है, ठीक है, और जो परचेज डिपार्टमेंट है वो ये देखेगा कि मुझे कितना रॉ मटेरियल चाहिए होगा, तो और जो फाइनेंस मैनेजर है वो ये डिसाइड करेगा कि मुझे कितने फंड्स चाहिए होंगे इतने प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। तो ये सारे डिसीजंस जो है वो marketing पे ही बेस है। The next is basis for economic activities. Obviously जो marketing के बेस पे ही मैंने आपको बताया है कि प्रोडक्ट प्रोड्यूस होंगे, प्रोडक्शन होगी, कंजप्शन होगी, एक्सचेंज, डिस्ट्रीब्यूशन, सब marketing पे ही बेस है। तो इससे क्या है, जो एफिशिएंट marketing सिस्टम है can keep the factors of production, मतलब वो इस तरीके का होगा, marketing सिस्टम ऐसा होना चाहिए जो कि बाकी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को भी फुली प्रॉफिटेबल बनाए, ठीक है। तो जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज है वो सारी ही marketing के ऊपर बेस्ड है। Then next is creation of utility. अब मैंने पहले भी आपको बताया स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन के बारे में। तो जो marketing है वो यूटिलिटी क्रिएट करती है, place utility, time utility and possession utility. अब इसका क्या मतलब होता है, ट्रांसपोर्टेशन प्लेस यूटिलिटी क्रिएट करती है। कैसे क्रिएट करता है? देखो, ट्रांसपोर्टेशन की हेल्प से प्रोडक्ट को वहां पहुंचाया जाता है जहां पे उसकी जरूरत है, तो इससे प्लेस यूटिलिटी क्रिएट होती है। सिर्फ स्टोरेज की हेल्प से जो है प्रोडक्ट को उस समय पे पहुंचाया जाता है जब उसकी ज़रूरत होती है। अब देखो, कोई ज़रूरी नहीं है एक प्रोडक्ट अगर पूरा साल बनता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो पूरा साल ही बिके, हो सकता है उसका कोई टाइम हो बिकने का, तो उसे फिर तब तक के लिए स्टोर किया जाता है। तो जो स्टोरेज है वो टाइम यूटिलिटी क्रिएट करता है। जो सेलिंग है वो पोजेशन यूटिलिटी क्रिएट करती है। अगर हम किसी को चीज़ बेच देते हैं तो वो प्रोडक्ट उसके पास चला जाता है, उसके पास उस प्रोडक्ट का पोजेशन चला जाता है, तो सेलिंग की हेल्प से पोजेशन यूटिलिटी क्रिएट होती है, ठीक है। तो जो marketing है वो एक यूटिलिटी क्रिएट करती है जो कि कस्टमर्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है। Then next is production of socially useful products. आज की डेट में कंपनीज जो है, जो फर्म्स हैं, वो ऐसे गुड्स प्रोड्यूस करती हैं जो Society के लिए भी फायदेमंद है, ठीक है। तो वो लोगों की सिर्फ सेटिस्फेक्शन, उनकी आ, उनको सिर्फ सेटिस्फाई नहीं करती है लोगों को अच्छे प्रोडक्ट्स देके, साथ के साथ वो ऐसे प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करती है जो Society के लिए भी नुकसानदायक नहीं है। एंड मोर ओवर आजकल तो कंपनीज बहुत सारी marketing टेक्निक्स भी यूज़ करती हैं अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ मामा अर्थ की। मामा अर्थ एक इंडियन कंपनी है, उसमें क्या है कि अगर आप उनको ऑर्डर देते हो तो वो एक ट्री प्लांट करते हैं आपके उस ऑर्डर से, तो उससे क्या है कि देखो वो अपनी ऐसा करके लोगों को भी जो खरीद रहे हैं उनको भी अच्छा लगता है कि चलो हमने एक हमारी एक ऑर्डर की वजह से एक ट्री प्लांट हो गया। तो उससे क्या है, ये एक उनकी marketing टेक्निक है। उससे ये है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा उनसे प्रोडक्ट खरीदेंगे, उससे देश का भी भला हो जाएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लग रहे हैं, एंड मोर ओवर इससे क्या होगा, उनकी भी सेल इंक्रीज हो जाएगी और अल्टीमेटली उनका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। The next is importance of marketing in economic development. अब ये सारी चीज़ों की हेल्प से ऑब्वियसली देश की इकोनॉमी भी तो बेटर होती है। अगर लोगों को अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिलेगा, लोगों के पास अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट्स होंगे, ठीक है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, जॉब्स मिलेंगी, तो ऑटोमेटिकली देश का भी तो भला होगा, नेशनल इनकम बढ़ेगी, तो जो देश है उसकी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी। Okay, so this was all about importance of marketing. In case अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए। और हाँ, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you.